कोरोना वाइरस की युग में हमारे लिए परमिश्वर की पत्रिया पॉल सी जॉंग इन बातों के बाद में मैंने द्रश्टी की तो क्या देखता हूं कि स्वर्ग में एक द्वार खुला हुआ है और जिसको मैंने पहले तुरही के सब्द से अपने साथ बाते करते सुना था वही कहता है यहां उपर आजा और मैं वे बाते तुझे दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद पूरा होना अवश्य है तुनंध में आत्मा में आ गया और क्या देखता हूं कि एक शिहासन स्वर्ग में रखा है और उस सिहासन पर कोई बैठा है जो उस पर बैठा है वह यशप और मानिक के सा दिखाई पड़ता है और उस सिहासन के चारों और मरकत सा एक मेग धनुष्य दिखाई देता है उस सिहासन के चारों और 24 सिहासन है और इन सिहासनों पर 24 प्राशिन स्वेत वस्तर पहने हुए बैठे हैं और उनके सीरों पर सोने के मुखट है उस सिहासन बैसे बिजलिया और गर्जन निकलते हैं और सिहासन के सामने आग के साथ दीपक जल रहे हैं फिर परमेश्वर की साथ आत्मा हैं और उन सिहासन के सामने मानो बिल्लोर के समान काँच कासा समुद्र है सिहासन के बीच में और सिहासन के चारो और चार प्राणी है जिनके आगे पीछे आँखे ही आँखे हैं पहला प्राणी सहीं के समान है, दूसरा प्राणी बचड़े के समान है, तिसरे प्राणी का मुझ मलुष यकासा है और चौथा प्राणी उड़ते हुए उकाब के समान है चारो प्राणियों के 6-6 पंक है और चारो और भीतर आखे ही आखे हैं और वे रात दिन बिना विश्राम लिये या कहते हैं रहते हैं पवित्र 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 प्रभु परमेश्वर सर्वशक्तिमार जो था और जो है और जो आने वाला है जब वे प्राणी उसकी जो सिहासन पर बैठा है और जो युगानो युग जीवता है महिमा और आदर और धन्यवात करेंगे तब 2400 प्राणी सिहासन पर बैठने वाले के सामने गिर पड़ेंगे और उसे जो युगानो युग जीवता है प्राणाम करेंगे और वे अपने-पने मुकुट सिहासन के सामने यह कहते हुए डाल देंगे, हैं हमारे प्रभु और परमेश्वर, तुही महिमा और आदर और सामर्थ की योग्य हैं, क्योंकि तुही इने सब वस्तुए सुरूजी हैं, और तेरी ही इच्छा से ये सब कुछ उत्पन हुआ। दुनिया भर के देशों की अपनी अनुटी भासाएं हैं, और हम दोहरी भासा की किताबे एक साथ रखते हैं, ताकि लोग एक ही समय में दो भासाओं की बीच के पाट की तुलना करते हुए उन्हें पढ़ सके। इसलिए मुझे लगता है कि ऐसे परिवारों के लिए हमारी दोहरी भासा की इपुस्तके बहुत मददकार होंगी। जितना अधिक हम दोहरी भासा की ई-पुस्तके प्रकाशित करते हैं उतने ही अधिक लोग उन्हें डाउनलोड करेंगे और जितना अधिक उनके आत्माई सम्रूत होगी वे पानी और आत्मा के सुसमचार के लिए धन्यवाद होगे मैं यहां हर महिले की बात नहीं करता लेकिन कुछ लोगों ने दरजन ई-किताबे डाउनलोड की है इसलिए मुझे बहुत उम्मीदे हैं आखिर ये लोग हमारी ई-पुस्तके डाउनलोड करके क्या करेंगे वे हिने कहीं और लोगों के साथ साजा करेंगे फिर वे लोग भी अपने रिदे को परिवर्तित होते हुए देखेंगे इसलिए हमें और भी कठिन परिश्रम करते हैं प्रभू को उसके नेक कारी के लिए धन्यवाद देते हैं हमने अभी प्रकाशित वाकिया ध्याई चार की संपूर्णता को पढ़ा है कुछ समय पहले प्रेवित युहन्ना ने एस्तिया की साथ कलिस्याओं के लिए जो संदेश लिखा था उसे साजा करने के लिए हमें आश्रिस मिली थी प्रेवित युहन्ना जिसने प्रकाशित वाकिय की पुस्तक लिखी वहाँ येशु का चेला है जिसने युहन्ना का सूसमाचार चार विहित सूसमाचारों में से एक और युहन्ना एक दो और तीन को भी लिखा वहाँ येशु का सबसे प्रिय शिष्य था और अपने जीवन के अंत में उसे रोमन समराट द्वारा सताया गया और पत्मुस द्वीप में निर्वासित कर दिया गया क्योंकि प्रेरित युहना की मात्रु भुमी इसरायल पर उस समय रोम का शासन था इसलिए उन लोगों के लिए जो रोमन समराजय की अवेहलना करते थे कैद होना और प्रेरित युहना ने समराट की आराधना में भाग लेने से इंकार करके रोम की अवेहलना की और इसलिए रोमन अधिकारियों ने उसे पत्मुस द्विप पर निर्वासित कर दिया और उसे वहाँ एक कैदी बना लिया लेकिन पत्मुस द्विप में निर्वासित होने की दोरान प्रेरित युहन्ना येश्यू के साथ एक गहरी संगती साजा करने में शक्षब रहा और इसलिए यहाँ पीडा उसके लिए एक आशिस थी और यहीं पर उसने प्रकाशित वाकिय की पुस्तक लिखी इस द्विप पर परमेश्वर ने प्रेरित युहन्ना को दिखाया कि मन भविष्य में क्या होगा इसी तरह जबकि धर्मीवी समय समय पर कटिनाई का सामना करते हैं परमेश्वर यहाँ सुनिष्ट करने के लिए सबी चीजों में कार्य करता है कि वे इस कटिनाई से आशिशित हो यह परमेश्वर की विधान से हैं कि प्रेरित युहन्ना को दिखाया गया परमेश्वर का प्रकासित वाकिय आज हम तक पहुँचाया गया है जब हम प्रेरित युहन्ना की कुष्ट भूमी की सपष्ट समझ के साथ उसके लिखे गए प्रकासित वाकिय को पढ़ते हैं तो हमें यहाँ जानकर निश्टित हो सकते हैं यह परमेश्वर हमारी अगुवाई कैसे करेगा और हम जो कस्ट सहते हैं वो हमें प्रभु का अनुसरन करने में और भी अधिक मदद करता है और मैं वे बाते तुझे दिखाऊंगा जिनका पूरा होना अवश्य है पत्मुस द्विप पर प्रेरित युहन्ना को दिखाया गया दुनिया कैसे बदल जाएगी अपने वर्द निर्वासन से ठके हुए प्रेरित युहन्ना परमेश्वर से प्रात्ना कर रहे थे और प्रातना करते समय वहाँ परमेश्वर के आत्मा के नित्रुत्व में थे और स्वर्ग के प्रकाशित वाक्यों को सुनने और देखने में शक्सम हुए। उनके सिहासन पर बैठे थे और चार जीवित प्राणी जिनमें से प्रत्य के छे पंग थे और चारो और आखे थी। जब पूरी मानो जाती इस दुनिया के पापों में गिर गई थी और उसका नाशोने वाला तय था। प्रभु इस पृत्वी पर आये और पानी और लहु के सुसमा चार के द्वारा मानो जाती को उनके पापों से हमेशा के लिए बचा लिया। यहां प्रभु येश्यू मसी है। पुराने नियम के प्राचिक दिनों में केवल यहोवा परमेश्वर को परात्ना की जाती थी। लेकिन नए यम के समय में हम जानते हैं कि हमारी परात्नाओं का उत्तर तब मिलता है जब हम येश्यू मसी से परात्ना करते हैं जो स्वयम परमेश्वर है। येश्व मसी ने कहा कि उसने हमें पानी और लहू और आत्मा के सुसमाचार में विश्वासियों को ये शारी आसी से भी है प्रकासित्वा की अध्याई चार में प्रभू हमें दिखा रहा है कि वह कैसे राज्य करता है और हर चीज़ पर शाषन करता है स्वर्गिय प्रभूत्व से लेकर सांसारी प्रभूत्व तक सभी मनुश्य को चाहिए कि वे येश्व मसी की महानता और उनकी सामर्थ के आगे सिर जुकाए और उनकी स्तूति और आराधना करे क्योंकि हमने परमेश्वर के प्रेम को पहन लिया है हम विश्वास के द्वारा उसकी आराधना कर सकते है येश्व मसी वास्तों में अपने सभी प्राणियों और स्वर्धूतों से प्रशंशा के योग्य है पुराने दिनों में परमेश्वर ने प्रगट नाम कही थे जिनमें यहोवा भी शामिल था जिसका अर्थ है मैं जो हूँ सो हूँ और एलोहीम जिसका अर्थ है सर्वस्रक्तिमान परमेश्वर येश्व मसी स्वयम परमेश्वर है जिनके स्वर्ग और पृत्वी पर सबी चीजों को बनाया और जो अपनी सारी सुष्टी पर राज्य करता है और शार्षन करता है आज का पवित्र सास्तर का अंज हम सभी को यही दिखा रहा है यह हम पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वासयों को बता रहा है कि येशु स्वयम परमेश्वर है जो हमारी स्तुती और आराधना के योग्य है हमारे पास उसके आराधना करने के लिए कुछ भी नहीं है क्योंकि उसने हमें पानी और लहुक के सुसमाचार के माध्यम से बचाया है और उसका सन्मान और महिमा असीमित है जब प्रभु इस पृत्वी पर लोटेंगे तो वहाँ धर्मी लोगों को जो अभी भी संसार में रह रहे हैं अपने राज्य में ले जाएंगे अर्थात स्वर्ग के राज्य में जबकि वहाँ उन सभी का न्याय करेंगे जो विश्वास नहीं करते हैं कि येश्व मसीही सच्चा शासक है और उसके विरुद में खड़े हुए है इन लोगों को उनके कृत्यों और अविश्वास के लिए उचित रूप से धंडित किया जाएगा येश्व मसीह हमें स्वर्ग के राज्य में ले जा सकते हैं क्योंकि उनके पास आपको और मुझे इस दुनिया के सभी पापों से हमेशा के लिए बचाने की सामत है क्योंकि उसने तीस साल की उम्र में योहना बक्तिस्मा देने वाले से बक्तिस्मा प्राप करके एक बार और हमेशा के लिए दुनिया के पापों को उठा लिया और क्योंकि उसने कुरूस पर अपना खुन बहा कर हमारे सभी पापों की किमत चुगाई वह हमें संप्रुन बना सकता है उसने अपना उधार का कारे पुरा किया इस पुरुथवी पर उन सभी को पुनरुथित किया जो इस सत्य में विश्वास करते है अब हमारे प्रभू येश्व मसी अपने स्वर्गे सिहासन पर बैठे है और अपने सभी लोगों के लिए स्वर्ग के राज्य को तयार करते हुए हमारी प्रतिक्सा कर रहे है इश्व स्वर्ग और प्रुथवी पर सभी चीजों का शाषक है और वहाँ स्वर्ग और प्रुथवी का प्रभू है येश्व मसी ना केवल मानो जाती का उद्धार करता है बलकि वहाँ स्वयम सच्चा परमेश्वर भी है जिसे सभी विश्वासियों के सन्मान और महिमा प्राफ्ट करनी है हमें विश्वास करना चाहिए कि येशु है हमारा सच्चा शाशक है पानी और आत्मा की सुसमचार में विश्वासियों के द्वारा येशु मसी की महिमा करना ही उचित है क्योंकि उसने हमारे लिए इस पृत्वी पर परमेश्वर का धर्मी कार्य किया है इस यूग और समय में हम सब जो पानी और आत्मा के सुसमचार में विश्वास करते हैं उसके लोग बन गये हैं और अब हम उसके सेवक और उसका आनद ले रहे हैं प्रभु पापियों की तलास में इस पृत्वी पर आए उन्होंने उन्हें पानी और आत्मा के माध्यम से बचाया और वे हम सबी को प्रेम करते हैं और इस सत्य में विश्वास करने वाले को आशिश देते हैं येश्व मसी के पास स्वर्ग और पृत्वी का सारा अधिकार है जैसे जैसे अंत निकट आता है आपको और मेरे लिए येश्व मसी हमारे सच्चे शाष्रक और स्वयम परमेश्वर के बारे में उचित ग्यान होना और उस पर भरोसा करना और विश्वा से उसका अनुसरन करना नितांत आवशक है इसलिए हम सभी को इस परमेश्वर से प्रांतना करनी चाहिए हमें सांती से रहना चाहिए अपना सब कुछ हमारे शाष्रक येश्व मसी को सौंब देना चाहिए और अब जैसे जैसे अंत निकटाता है हमें अपने शार्षक येशु को और उसकी धार्मिक्ता को अपने जीवन में और भी उंचा उंठाना चाहिए प्रकाशित वाके की पुस्तक हमें दिखा रही है कि कैसे हम प्रभू द्वारा बनाए गए अब से परमेश्वर के सास मैमा में रहेंगे येशु मसी की धार्मिक्ता ने हम सभी के लिए सच्छा उधार लाया है जो पानी और आत्मा की सुसमचार में विश्वास करते हैं और इसने हमें इस विश्वास के साथ जीने का आशिर्वा दिया है कि येशु मसी हमारा परमेश्वर है हम सभी को यहां समझना चाहिए कि यहां कितना अद्वूत है कि इन अंतिम समय में हमारे पास हमारा शाष्षक है कुछ लोग येशु को अपने उद्धार करता के रूप में विश्वास करने का दावा कर सकते हैं लेकिन वास्तों में वे यह नहीं जानते कि येशु मसी स्वर्ग और पृत्विका शाषक है तो उनका विश्वास वास्तों में केवल अपने मन में विश्वास करने के अलावा और कुछ नहीं है जो लोग केवल अपने धार्मिक धर्म परयानता के मामले में येश्व पर विश्वास करते हैं वे पिता परमेश्वर को एक महान परमेश्वर मानते हैं लेकिन वे यह नहीं जानते कि येश्रु मसी स्वायम परमेश्वर है जो भी सभी सन्मान, महिमाद, धन्यवाद और प्रशन सा फ्राप्त करने के योगिये हैं। प्रेणाम स्वरू पे येश्रु मसी के कार्य और उसके शाष्रन की उपिक्सा करते हैं। यहां एक तरास्दी है। वे अपने आप गलत सोचते हैं कि येश्रु मसी के पास न तो पिता परमेश्वर के समान अधिकार हैं और नहीं वह सामर्ती है। हम ऐसे किसी को भी कभी येश्रु मसी जो सभी का शाष्रक है उसे गलत नहीं समझना चाहिए और अव उस पर अविश्वास नहीं करना चाहिए। हमें कभी भी खुद को ऐसी गंभीर गलती नहीं करने देना चाहिए। इसलिए हमें यहां पहचानना चाहिए कि येश्रु मसी जो पानी और आत्मा के सुसमा चार के द्वारा हमारे पास आए। हम सभी के लिए सच्चे शाष्रक है। मुझे इस दुनिया के सभी पापों से एक बार और हमेशा के लिए पानी और आत्मा के सुसमा चार के माद्यम से बचाया है। बलकि वह सच्चा परमेश्वर भी है हमें विश्वास्यों के लिए। दूसरे सब्दों में येश्व मसी स्वर्ग और पृत्वी का शाष्क है। उन लोगों के पापों का नयाई करेगा जो उसके अधिकार का तिरसकार करते हैं। लेकिन वह उन्हें प्रतीफल देगा जो इसके अधिकार और सच्चाई का पालं करते हैं। दोनों नियमों में परमेश्वर ने सुष्टी करता के रूप में हमसे बात की जिसने ब्रեխान में सभी चीजों को बनाया और उसने हमें दिखाया कि प्रभु न्याई और शाषक है जो पति तो स्वर्धुतों के पापों की निंदा करेंगे क्योंकि शाशक धर्मी और न्याही है परमेश्वर ने हमें यह भी दिखाया है कि वह उन लोगों के पापों का न्याही करेगा जो उसकी दया नहीं चाहते हैं ऐसे धर्मी परमेश्वर ने हमें जो किवल नीच और नीच प्रानी है संसार के सभी पापों से Sada के लिए बचाया है और यहाँ सब परमेश्वर की महान दया के कारण है इसलिए हम बेसे जो आप परमेश्वर की दया पर निर्बर है और पानी और आत्मा की सुसमचार में विश्वास करते हैं इस परमेश्वर को हमारा उध्धार करता और हमारा शाश्रक कहते हैं येशु मसी हम सभी के लिए सच्चे शाश्रक और परमेश्वर है इसलिए वह हमसे सारी महिमा प्राप करना चाहता है हमें उनकी उमिदों पर खरा उतरना चाहिए येसु मसी स्वयम परमिश्वर है जो हमारे द्वारा महिमा पाने के योग्य है क्योंकि वही परमिश्वर है जिसने हमें संसार के पापों से बचाया है यहां परमिश्वर इस वर्तमान युद में भी हमारा शाष्रक बना हुआ है जब तक कि हम उनकी उपस्तिती में खड़े न हो, हमें उन सभी पापियों पर परमेश्वर की दया प्रवट करने के लिए अथक प्रयास करना चाहिए, जो इसके लिए तड़प रहे हैं इस तरह यहां विश्वास के द्वारा है कि जो लोग शाष्रक के न्याई में विश्वास करते हैं, वे अपने जीवन में उसकी महिमा कर सकते हैं जिस परमेश्वर पर हम विश्वास करते हैं, वह न केवल अपनी धार्मिक्ता के विरुद खड़े विरुद्यों को परास्त करता चाहता है, बलकि वह अपने दयालू प्रेम और न्याई से उन पर जय प्राप्त करना चाहता है, परमेश्वर चाहता है कि उसकी दया से पाप प्रकासित वाक्या अध्याइचार वचे 10 और 11 हम सब जो अब पानी और आत्मा की सुसमचार में विश्वास करते हैं जानते हैं कि प्रभु कितने भान है और इस समझ के साथ हम अग्या कारिता में स्वयम को उसके अधिन कर देते हैं ऐसा इसलिए हैं क्योंकि परम प्रधान न किवल हमारा सच्चा उध्धार करता है बल्कि हमारा सच्चा शाशक भी है सच्चा शाशक कौन है? बहुत समय पहले कुछ स्वर्धुतों ने परमेश्वर के अधिकार को चुनौती दी थी लेकिन परमेश्वर इन विरोधियों को अपनी सामर्ध से नस्ट नहीं करना चाहता था बल्कि अपनी धारमिक्ता दया और न्याई से उन पर जये पाना चाहता था और हमारे साशक परमेश्वर की इच्छा हम में से उन लोगों के लिए थी जो उसकी धारमिक्ता में विश्वास करते हैं और सच्ची आशिशों को प्राप करना चाहते हैं मानो जाती का शाशक अपना दयालू प्रेम स्वर्दूतों पर नहीं बल्कि हम मनुश्यों पर देना चाहता था हमारे सासक येश्व मसीन आदम के वन्सजों को अपनी धारमिक्ता प्रदान की जो शैतान की परिक्षा में पढ़कर परवेश्वर के विरुदु खड़ा हुआ और येश्व उस आशिशों को पानी और आत्मा के सुसमाचार यानि परमेश्वर के उपहार के माध्यम से प्रगट करने के लिए प्रसंद थे वहाँ पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वासियों को संसार के सब पापों से हमेशा के लिए बचाने के लिए प्रसंद था वहाँ चाता था कि मनुष्य परमेश्वर के न्याय कुरूना प्रेम के माध्यम से अनाग्नेकारी के अपने सभी पापों से बच जाए इसलिए परमेश्वर ने अपने पराणियों में से उन लोगों को आशिस्ति है जो अपने पापों को पहचानते हैं और उसकी धार्मिक्ता में विश्वास करते हैं कि वे परमेश्वर की सच्ची संतान बने अब भी बहुत से लोग परमेश्वर की धार्मिक्ता के विरुद खड़े हैं ठीक वैसे ही जैसे स्वर्धुतों ने बहुत समय पहले परमेश्वर के विरुद विद्रो किया था इसलिए प्रभु परमेश्वर ने गिरे होई स्वर्दूतों को परमेश्वर की इच्छा के विरुद खड़े होने के लिए पाप के लिए दंडित करने की मांग की हला कि परमेश्वर ने मनुश्यों के साथ इन स्वर्दूतों से भिन्ड व्यवहार किया उन्हें दंडित करने के बजाए वह मानव जाती के लिए अपने उध्धार के सच्चे अनुग्र को प्रगट करने में प्रसंद थे उध्धार का यहा अनुग्र पानी और आत्मा के सुसमाचार में प्रगट होता है जो येश्र मुसी ने हमें प्रतान किया है क्योंकि परमेश्वर ने इस सुसमाचार में अपना धर्मी प्रेम प्रगट किया है, जो कोई इसमें विश्वास करता है, वह परमेश्वर की महिमा को देख सकता है. अब इसलिए हम सभी को उस उद्धार में विश्वास करना चाहिए जो हमारे दयालू परमेश्वर ने हमें उसके प्रेम और धार्मिक्ता के अनुसार दिया है सभी प्राणियों को विश्वास करना चाहिए और स्विकार करना चाहिए कि केवल येश्यु मसीही उधार करता है जिनोंने हमें दुनिया के पापों से छुड़ाया है हमारे शाष्रक येश्यु मसी ने पूरी मानो जाती को संसार के पापों से मुक्ती दिलाई है यदि उसने ऐसा नहीं किया होता तो हम सब परमेश्वर की धार्मिक्ता के विरुद खड़े परमेश्वर के सत्रू बन कर रहे सकते हैं इसलिए हमें उस सासत के प्रेम में विश्वास करना चाहिए जिसने हमें धर्मी बनाया है और इस विश्वास से हमारे उध्धार को प्राप करना चाहिए इसी विश्वास के साथ हमें प्रभू का धन्यवाद करना चाहिए हमारे प्रभू परमेश्वर ने हमें पाप रहित बनाया है और हमें अपने प्रभू का धन्यवाद करना चाहिए जो हमारा स्वामी और उध्धार करता है क्योंकि उसने हमारे साथ वैसा ही व्यवार नहीं किया जैसा उसने गीरे हुए स्वर्दूतों के साथ किया इसलिए जैसा कि हम अपने जीवन के साथ आगे बढ़ते हैं तब के वल यहां उचीत है कि हम अपने सच्चे विश्वास के साथ परमेश्वर की स्थूति करे। हम अपने शाषक परमेश्वर की छवी की समानता में बनाए गए थे और यहां सर्वशक्तिमान परमेश्वर हमें एक बार और हमेशा के लिए हमारे सभी पापों से बचाने के लिए इस पृत्वी पर आया। इसलिए हमें उसके उद्धार में विश्वास करना चाहिए और अपने जीवन में उसके शाषक पर भरोसा करना चाहिए। आखिरकार इस तथ्ये को देखते हुए कि हमारे उद्धार करता ने हमें दुनिया के पापों से छुड़ाया है, हम कैसे इस परमेश्वर के द्वारा शाषित नहीं हो सकते हैं। परमेश्वर का आशिरवाद हैं जो शाषक की दया में विश्वास करने वालों को दिया जाता है। और ऐसा करने के लिए हमें प्रभु के लिए अपने विश्वास पर खरा उतरना चाहिए। स्वर्ध के शाषक के माध्यम से प्रेवित युहन्दा ने हमें दिखाया कि स्वर्ध की आशिशों को कौन प्राप करेगा। उसने हमें यह भी दिखाया कि हमें से जो येश्व मसी में विश्वास करने के द्वारा बचाये गए हैं उन्हें क्या आशिशे मिलेगी। हम पहले से ही आभारी हैं कि प्रभु ने हमें पानी और आत्मा के सुसमचार के माध्यम से एक बार और हमेशा के लिए दुनिया के पापों से बचाया है। इसलिए हमें अपना शेश जीवन अपने सर्व सत्ताधारी परमेश्वर को सौप देना चाहिए और उसे समर्पित कर देना चाहिए। हमारे पास विश्वास और सेवा का जीवन जीने के अलावा कोई विकल्प नहीं है जसा कि परमेश्वर ने हमारे लिए इरादा किया है प्रभू इस पृत्वी पर वापस लोटेगा परमेश्वर ने प्रेदित युहना को यहां चित्र प्रकाशित वाके की पुस्तक में दिखाया क्योंकि वहां और कोई अन्य मसीही उस समय परमेश्वर के सत्रुवों से भारी उत्वीडन का सामना कर रहे थे इसलिए उन प्रारमबि कलिस्या के दिनों में भी प्रभू के अनुयाई अप उनकी वापसी की प्रतिक्सा कर रहे थे हाला कि अब हम 21वी सदी में जी रहे हáticas हैं हमें याद रखना चाहिए कि हम भी अपने प्रभू की दूसरे आग्मन की प्रतिक्सा कर रहे है अभी 2021 है लेकिन कहा जाता है कि 2035 तक जिवास्मा इंदन जला ने आंतरिक दहन इंजन सभी पर प्रतीबंद लगा दिया जाएगा तब फिर बिजली के बहान का क्या होगा वे विद्यूत या हाइड्रोजन सक्ती जैसे वैकल पिक पर्यावरन के अनुकुल उर्जयास्त रोतुद्वारा संचालित होगे आखिरका ड्रोन की तरह उड़ने में शक्सम वाहनों का व्यवसाई करण किया जाएगा 2015 तक कोईल या तेल के ढेर के बजाए एक लीटर हाइड्रोजन के लिए पर्याप्त तकनी की प्रगतिकी होगे सब कुछ अधिक से अधिक भाउतिक वादी हो जाएगा एक नया यूग आ रहा है जब मानिवे गरिमा समाप्त हो जाएगी और कम्प्यूटर इंटरनेट और कुरुत्रिम बुद्धी मता सब कुछ संभाल लेगी जब यह समय आएगा तो मानव जीवन का अवव मुलियन बेहरेमी से किया जाएगा जबकि AI को उंचा किया जाएगा जो लोग AI को नियंत्रित करते हैं वे बाकी पर हावी होंगे अधिक से अधिक लोग परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास्यों के खिलाफ खड़े होंगे और तब प्रभु का शाश्रक आएगा और हमें विश्वास्यों को दूर ले जाएगा सर्व सामर्थी प्रभु इस पृत्वी पर लोट आएगा मैं असीम रूप से आभारी हों कि प्रभु ने मुझे मेरे सभी पापों से बचाया है लेकिन कभी-कभी मैं मन की शांती बनाय रखने के लिए शंगर्ज करता हूँ इसलिए मैं उस्वर्ग्य प्रभुत्व की लालसा करता हूँ जिसे परमेश्व ने मिरे लिए तयार किया है मैं अपने पूरे मन से विश्वास करता हूँ कि येश्व मसी ने स्वर्ग और पृत्वी पर सभी चीजों को बनाया वहाँ उन सभी परशासन करता है और यहाँ कि वहाँ सारी चीजों पर अधिकार रखता है वे लोग जो परमेश्वर के हैं उनके पास भविश्य क्यासा है युहन्ना अधियाई 18 वच्चन 36 में लिखा है मिरा राज्य संसार का नहीं है जब येश्वर नहीं यहाँ कहा कि उसका राज्य संसार का नहीं है तो इसका अर्थ है कि प्रवोई संसार की नहीं है इसका मतलब यहाँ भी है कि हम भी इस दुनिया की नहीं है फिर हम किसके हैं? हम परमेश्वर के धर्मी प्रेम में विश्वा सरकने वाले हमारे शास्त येश्व मसी के हैं न कि उसके शत्रू के हैं स्वर्गिया पृत्वी में ऐसा कुछ भी नहीं वास्तों में पूरे ब्रम्हान में ऐसा कुछ भी नहीं मत्य अध्याई 6 वच नौर 10 इसका आर्थ है कि परमेश्वर स्रभी प्राणियों से उपर है और उन पर राज्य करता है हमारे साथ भी ऐसा ही होता है क्योंकि प्रभू ने कहा क्योंकि तुम ही संसार के नहीं हो इसलिए संसार के लोग तुम से बैर रखेंगे यह स्पस्ट रुप से जान लो जैसे मैं संसार का नहीं हूँ वैसे ही तुम भी संसार के नहीं हो प्रभू ने हमसे यह भी कहा यहां जानकर कि तुम स्वर्ग के आत्मिक प्राणि हो इस पूठीव पर परमिश्वर का विरोध करने वालों के विरोध अपना आत्मिक रुख अपनाओ प्रभु ने हमें विश्वास करने के लिए कहा कि वह शाशक है जो हमें ले जाने के लिए आएगा इस पूठ्यू पर रहते हुए हम सभी को सांसारिक श्रम सहना चाहिए हमें इस धर्ती पर कब तक श्रम करने के आवशक्ता है हमें ऐसा तब तक करने के आवशक्ता है जब तक कि हम पानी और आत्मा की समचार से पूरी दुनिया में लोगों तक नहीं फैलाते हम पानी और आत्मा की सुसमचार में विश्वास करने वाले इस दुनिया के नहीं है जो लोग प्रभु के हैं वे वही रहेंगे जहां हमारा प्रभु है क्योंकि उनमें कोई पाप नहीं है जैसे प्रभु मरे हुओ में से जी उठा वैसे ही हम भी मरे हुओ में से जी उठेंगे और जैसे प्रभू की महिमा होती है वैसे ही उसके साथ हम भी महिमा पाएंगे आखिरकर हम पानी और आत्मा की सुसमाचार में विश्वासियों को स्वर्धूतों द्वारा सेवा दी जाएगी हम ऐसी आशिशे ठीक इसलिए मिलेगी क्योंकि हम परमेश्वर की संतान है इसी पल आपकी रिदे में हमारे प्रभू परमेश्वर पर विश्वास होना चाहिए क्योंकि हम इस संसार में रहते हुए भी शैतान के नहीं परमेश्वर के हैं जो अभी भी शैतान के हैं उनके पास बिलकुल कोई आशा नहीं है जब यह संसार नस्ट हो जाएगा तो वे भी इसी तरह संसार के साथ नस्ट हो जाएगे जैसे परमेश्वर के विरुत खड़े लोग नस्ट होते हैं इसके विपरित हम इस दुनिया के नहीं है और इसके बजाए हमारे शाष्रक येश्व मसी के हैं और इसलिए हमारे पास स्वर्ग की राजिय में प्रविश करने और रहने की आशा है इसलिए मैं आप सभी से यह सबजने के लिए कहता हूँ कि हम वास्तों में कौन है परमेश्वर के वचन में विश्वास से जीए और भरोसा करे कि जब येश्व मसी हमारे साष्रक वापस लोटेंगे तो हम उनके राजिय में प्रविश करेंगे जैसा कि नए नियम में लिखा है हम जाकर परमेश्वर की उपस्तीती में खड़े होंगे हम धरमी इस दुनिया में जी रहे हैं और जब समय का अंत आ रहा है और कलेस हमारे रास्ते में आता है तो सत्यका वचन जी से हमने अपने दैनिक जीवन में पढ़ा और सुना है वह हमारी सामर्थ होगा जो हमें अपने आत्मिक शत्रू से लड़ने और जीत हासिल करने के लिए शाश्त करेगा क्योंकि हमारे शाश्त का वचन हम सभी की दिलों में काम करता है जो पानी और आत्म के सुसमाचार को विश्वास करते हैं जब हमारे आत्मीक यूद करने का समय आता है, तो हम अपने सभी दुष्मनों को हरा देंगे. यहां जीत हमारे मुक्कों से लड़कर नहीं आएगी. इसके बजाए यहां परमेश्वर के वचन से हमारी विश्वास के द्वारा है, कि हम पानी और आत्मा के सुसमचार में धर्मी विश्वासी अपना स्थान बनाएंगे और शैतान और उसके सभी लोगों पर प्रबल होंगे. यदि हम अपने आत्मी क्षत्रो द्वारा सहीद हुए, तो प्रबु हमें स्वर्ख के राजे में ले जाएंगे, क्योंकि हम अपने शाषक के लोग हैं, किवल अपने प्रबु परमेश्वर भरोसा करके ही, हम भविशे के लिए आशा पा सकते हैं. प्रबु निश्चित रूप से इस अंसार में शाषक के रूप में लोटेंगे, वहां जो आने वाला है येश्व मसी राजाओ का राजा है, वहां अब अपने सफेज सिहासन पर विराजमान है, जब हम प्रकाशित वाकिया ध्याई 20 के और मुड़ते हैं, तो हम देखते है कि यह हमारा प्रबु है जो महान शुवेद सिहासन का न्याई करेगा, परमेश्वर पिता ने अपने पुत्र को धार्मिक्ता के न्याई के रूप में जिलाया है, उसने पापियों का न्याई करने अपने पुत्र को सौपा है, इसका आर्थ है कि येश्व मसी स्वयम परमे विश्वास की जीवन का नेत्रुत्व इस स्पष्ट समझ के साथ करे कि हमारा परमेश्वर कौन है। बेशक प्रभू ही उधार करता है जिसने हमें हमारे पापों से छुड़ाया है। लेकिन अगर हमारी समझ सिर्फ यही तक स्वीमित है तो हम सैतान के साथ आने वाली लड़ाय में विश्वास से लड़ने में शक्षम नहीं होंगे। जब हम सभी येश्व मसी के अधिकार और सामर्थ को पूरी तरह से समझ लेते हैं केवल तबी हम शैतान के खिलाफ खड़े हो सकते हैं। पापी नहीं जानते कि येश्व मसी इस धरती पर वापस आएंगे। पर तो हम धर्मी इस बात को वर्तमान युक के चिनों से भली भाती जानते हैं। दुनिया एक अजीबो गरीब बदलाओ के दौर से गुजर रही है। अभी भी दूर है जब दुस्मन इस पृत्वी पर पूर्म नियंत्रल प्राप्त करनेंगे। ऐसा होने के लिए व्यावहारिक रूप से इस दुनिया के हर कानुन को उलेड़ना होगा। क्या दुनिया के सभी लोग कुरोना वाइरस के खिलाप टिका लगवा पाएंगे। दक्सिन कोरिया में टिका करन देर से पूरा होने की उम्मिद है। कहा जाता है कि केनाडा सितंबर तक अपने सभी लोगों का टिका करन कर चुका होगा। संयुक्त राज्य अमरीका भी टिका करन के साथ तेजी से आगे बढ़ रहा है। ऐसे असामानिय समय में रहते हुए पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वासयों को महामारी से कैसे निपटना चाहिए। हमें स्पस्ट रूप से मास्क पहनना चाहिए और बिमारी से बचाओ के लिए हर संभव साउधानी बरतनी चाहिए। चारों तरफ वाइरस फैल जुका है। जब वाइरस किसी व्यक्ति के सरिल में प्रवेस करता है तो वहां तेन दिनों तक बहुत सक्रिय रहता है। जैसे कि मास्क पहनना, बार बार हाथ दोना और जब भी जरूरत हो किटानों ना सका उप्योग करना। अपने हाथों को साफ रखना बहुत ही जरूरी है क्योंकि हम अपनी नाक और होटों को आदतन बिना जाने ही छूते हैं। यदि किटानू ना सका ओप्योग किया जाता है तो यहाँ कोई समस्या नहीं होती। लेकिन अगर हमारे हाथ वाइरस के संपर्क में आ जाते तो यहाँ तुरंत संक्रमन का कारण बन जाता। मास्क को लगन से पहनना भी बहुत जरूरी है। जैसा कि कभी कभी कहा जाता है जब तक हमें टीका नहीं लगाया जाता तब तक कोरोना वाइरस के खिलाफ अगला सबसे अच्छा बचाओ मास्क पहनना है। जबकि हम अपने परिवार के साथ घर पर होते हैं तो मास्क की आवशक्ता नहीं है। जब भी घर से बहार किसी के साथ हो तो हमें उन्हें पहनना चाहिए। हमें बहुत सतरक रहने की जरूरत है। इस युग में रहते हुए हमें ये शुमसी और उसके वाइदों के वचन पर विश्वास करना चाहिए। जब ये भायानक कोरोना वाइरस महामारी खत्म हो जाएगी तो एक ऐसी बिमारी फैलने की संभाव ना होगी। टैक्स भी बहुत बढ़ जाएगा। यवसायों पर अधिक नियम लागू होंगे। फिर भी हम निरास नहों। आईए हम इसके बजाए साउधानी से हर एतिहाती उपाई करें ताकि हम अपने जीवन को पानी और आत्मा के सुसमाचार को पूरी दुनिया में पहलाने के लिए समर्पित करना जारी रख सकें। अपने सुरक्षा को न हटाए ताकि ना केवल स्वयम संक्रमित होने से बचे बलकि अपने साथी विश्वासियों को भी संक्रमित होने से बचाए। हम कुरोना वाइरस को लेकर सिर्फ इसलिए सतर्क नहीं है कि हम अपनी सुरक्षा करना चाहते हैं बलकि इसलिए भी कि हम अपने आसपास के लोगों की रक्षा करना चाहते हैं यहार रोग इतना संक्रमख है कि यदि आप संक्रमित हो जाते हैं, तो यहां वहां समाब्ट नहीं होगा, और इसके वजाए आपके आसपास के लोग भी संक्रमित हो सकते हैं। कि सुसमाचार को पूरी दुनिया में फैलाना चाहिए अभी भी बहुत से ऐसे सास्तान है जहां सुसमाचार नहीं पहुँचा है हमें और समय चाहिए चुकि हम सब सूपर हीरो नहीं है इसलिए हम काम को एक बार में पूरा करना सारे रिकूर्प से असंभव है यहां एक अधबुच चमतकार है कि हम अपनी साहीतिक सेवकाई को आज तक करने में सक्सम है बहान मिनू की इन दिनों थकान से तब यह ठीक नहीं चल रही है मैंने भी इसका नुभव किया है प्रकाशन कोई आसान काम नहीं है हम कुद को किताब आगे बढ़ा सकते इसकी एक सीमा होती है जब हम इस तक इस हद तक पहुंच जाते है तो हमें एक विराम लिना चाहिए और आराम करना चाहिए जबकि हमें अपनी साहीतिक सेवकाई को चलाने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए हमारे लिए यह भी महत्वपुना है कि हम अपने व्यवशाई का स्वास्ते का ध्यान रखे और जब हम ठक जाए तो आराम करना सूनिस्चित करे क्योंकि जब परमेश्वर के कार्य की बात आती है तो करने के लिए बहुत कुछ है यदि हम सब कुछ समाप्त करने तक विश्राम को टालने का प्रयास करते हैं तो हमारे स्वास्ते को नुकसान होगा यह केवल वही जानता है जिसने परमेश्वर का बहुत अधिक कार्य किया है जब भी हम काम से अभीभूत महसूस करते हैं तो हमें अपने कार्य भार में उचीत समायोजन करने की आवश्रक्ता होती है जब तक आपको परयाप्त आराम नहीं मिलता है तब तक आप बढ़िया दवाई ले ज़्यादा कार्य का कोई उपाई नहीं है बाकी सब अप्रभावी है मैं अपने स्वास्त की सिती के प्रती बहुत चौकस रहता हूँ और जब मैं बहुत अधिक तनावग्रिस्त हो जाता हूँ तो थोड़ी राहत लेता हूँ स्वेत रक्त कोशिकाय प्रती रक्षा प्रणाली की कोशिकाय है जो सरीर को संक्रमणों से बचाती है और स्वस्त स्वेत रक्त को सिकाए गोल आकार की होती है लेकिन जब कोई व्यक्ती बहुत अधिक ठक जाता है तो उसके सरीर में स्वेत रक्त को सिकाए अपना गोल आकार को देती है और सभी दांतेदार हो जाती है रक्त बहुत अधिक चिपचिपा हो जाता है और परिणाम स्वरुप यह आसानी से प्रसारीत नहीं होता है जब रक्त की चिपचहा चिपचिपाहट बहुत अधिक हो जाती है तो इससे मृत्ति हो सकती है यह मस्तिस्क में रग्द के ठक्के का कारण बन सकता है जिससे घातक श्ट्रोक को आ सकता है और रिदे पर बहुत ही अधिक दबाओ पड़ सकता है इसलिए हमारे लिए मैत्वपूर्ण है कि हम अपने कार्य भार को उचित समय प्रबंदित करे आई हम सभी अपने स्वास्त की अच्छी देखभाल करें ताकि हम पूरे विश्रोव में पानी और आत्मा के सुसमाचार का प्रचार कर सके और आने वाले लंबे समय तक लोगों की जहान बचाना जारी रख सके हम अभी भी पानी और आत्मा के सुसमचार को पूरी दुनिया में फैलाने से बहुत दूर है इन अंतिम समयवाँ में लोगों की रिदे इतने कठोर हो गया है कि वे पानी और आत्मा के सुसमचार को सुविकार करने से इंकार कर देते हैं इसलिए हमारी साहीतिक सेवा अपरी हार्य है बहुत कम लोग अपने आत्मिक पूर्तियों के बारे में सोचते हैं जिनके दिल कठोर है उन्हें बहुत देर होने से पहले कुछ वास्तवी कठिनायों का सामना करना पड़ता है यदि प्रभू के सामने उनके दिलों को तोड़ने के लिए यहां आवश्क है तो उनके लिए हमारी साहीतिक सिवा के द्वारा प्रचारी पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वास करके उधार तक पहुँचाना है तो यहां एक अद्भूत आश्शिरवाद होगा जैसे जैसे कुरोना वाईरस हमारी महामारी का प्रकोबजारी है हमारे लिए हैं और भी महत्वपूर्णा है कि हम पानी और आत्मा के सुसमाचार का इमानदारी से प्रचार करें हमें सभी साधनों का उप्योग करना चाहिए चाहे वे ई-पुस्तके हो, मुद्रित पुस्तके हो, द्वीभाशी पुस्तके हो या आउडियो पुस्तके हो और हमें उन्हें यथा संभो व्याप्म कुरुप से उपलब्द कराना चाहिए आपको आश्चर्य हो सकता है कि इस तरह से दुनिया के हर कोने में सुसमाचार कब फैला जाएगा लेकिन इस पर सवाल उठाना गलत होगा आखिरकार परमिश्र हमारे काम से हमें उच्साहित कर रहा है हमें अपने शार्षक पर विश्वास करना चाहिए सर्वाशक्तिमान प्रभु ने पानी और आत्म के सुसमाचार के द्वारा हमें बचाया है और हमें अपने शार्षक के रूपे उस पर भरोसा करना चाहिए हमें भरोसा करना चाहिए कि परमिश्र हमें आश्चिश दे रहे हैं और हमारी रक्षा कर रहे हैं मैं इसके लिए बहुत आभारी हूँ मैंने बहुत मेहनत की और अपना पूरा जीवन हमारी कलीसया को समर्पित कर दिया है इसके वित्तिय भविश्य को सुरक्षित करने के लिए मैं जो कुछ भी कर सकता हूँ कभी कभी मैं सोचता हूँ सब काम क्यों कर रहा हूँ अंत में मैं सब कुछ छोड़ कर परमिश्वर के पास जाऊँगा तो मैं किसके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ लेकिन ऐसे विचार शन भंगूर है मुझे यह सुनिश्चित करना चाहिए कि मेरे जहाने के लंबे समय बाद हमारी कलीसिया एक ठोस वित्यस तर पर हो ताकि दुनिया के अंत तक आपकी जरूरते पूरी हो इमारतों की जरूरत है इस बारे में सोचे कि हमें अपनी सेवकाई के लिए कितनी जगा चाहिए जब हमने पहली बार इन इमारतों को खरिदा था जिनका हम अभी उप्योग कर रहे हैं तो वे सभी जरजर और टूटी दिख रही थी लेकिन अब वे हमारे लिए अपरिहार्य है इन इमारतों के बिना हमें क्या किया होता अगर हम इस तरह से मैदान तयार नहीं करते हैं तो क्या होगा यदि हम फसलों की खेती नहीं करते हैं तो क्या होता हमें अपने तरीके से तयारी करनी चाहिए जिस प्रभू पर हम विश्वास करते हैं अब न्याई उधार करता शार्शक और सेनापती के रूप में स्वर्ग के सिहासन पर विराजमान है इस बात को समझते हुए और इस पर विश्वास करते हुए हम सब इस विश्वास के द्वारा उस दिन तक प्रभू की सेवा करें जब तक कि हम उससे ना मिले यहां आज के प्रवशन का समापन करता है मैं आपको अगली बार फिर से देखने की उम्मित करता हूँ झाल